नमस्कार प्रोकरबडी सीजन 6 का 14 दिन और पहला मैच में दिली के दबंगो ने थामा बेंगॉल वोडियस का विजय अभियान पहले कुछ मिनिट में बेंगॉल वोडियस ने एक अच्छी शुरुआत की मनिंदर सिंग अपने पहले ही रेड में बोनस पॉइंट के साथ वापस लोटे और दिली की तरफ से नवीन को पहले रेड में कोई पॉइंट हाथ नहीं लगा तीसरे मिनट में सुरजीत सिंग का अनसकस्वल टाकल वज़ा बना नवीन के पहले पॉइंट स्कोर करने का और अगले ही रेड में रोविंदर पहल ने एक बहतरीन टाकल में मनिंदर सिंग को धर्दबोचा पाचवे मिनट में बिंगॉल वाउरियस एक पॉइंट से लीड कर रहे थे चार तीन का स्कोर था वहीं ये बढ़त तीन पॉइंट तक गई स्कोर था आठ पाँच 11 मिनट में नवीन रेड पे थे और दो पॉइंट स्कोर किया इस रेड में उनका स्कीप चम ओवर दे चेन बहतरीन था दबंग दिली ने बढ़त लेनी शुनु की और 13 मिनट में दबंग दिली ने पहला और आउट इंपरिक किया और तीन अंकों के लीड लीड स्कोर था 12-9 दिली ने ये लीड हाफ टाइम तक कायम रखा और हाफ टाइम का स्कोर रहा 16-13 दूसरे हाफ में दिली का अटाक और डिफन्स दोनों ने बहतरीन परदर्शन दिखाया 24 मिनिट में चंदर नंजीत ने एक 6 पॉइंट स्कोर किया और दिली ने दूसरा ओल आउट इंपलिट किया हाला कि आखरी के 5 मिनिट में दबंग दिली के डिफेंडरों ने गलतियां की और पॉइंट्स लीग किये वहीं जैंकुन ली लहे में नजर आये और लगतार पॉइंट स्कोर किया पर अंकों का अंतर ज्यादा होने के कारण दबंग दिली ने आसान जीत दर्ज की प्लेयर्स की बात करें तो नवीन कुमार का परदर्शन बहतरीन रहा वहीं जैंकुन ली ने अंडर प्रेसर अच्छा केल दिखाया हलाकि उनके टीम को इसका कोई फैदा ना हो सका वहीं डिफेंडरों में एक बार फिर दहौक रविंद पहल का परदर्शन बहतरीन रहा स्किल्स की बात करें तो नवीन कुमार ने अपने रणिंग हैंड टच और अपने स्केप्ट इसकल जंप ओवर दा चेंज से प्रभावित किया वहीं जैंकुन ली ने अपने किक से